नमस्कार दोस्तों, मैं अखिलेश राजभर और आप देख रहे हैं RAJBHAR EXPRESS। दोस्तों, इस समय हम घनसोली में हैं। आज एक सामाजिक संस्था के बारे में बात करेंगे। संस्था का नाम है RAJBHAR SAMAJIK SANSTHA Nauli। दोस्तों, संस्थाएं तो बहुत सी बनती हैं समाज सेवा के लिए और बनती रहेंगी। आज हम RAJBHAR SAMAJIK SANSTHA Nauli के बारे में बात करेंगे। ये संस्था सिर्फ अपने गांव के विकास के लिए बनी है और आज इस समय हम घनसोली में हैं। नौली गांव के ही एक समाज सेवी हैं जिनका नाम है अखिलेश राजभर, सन ऑफ फिरतू राजभर, और मुंबई में 40 सालों से रह रहे हैं और मथाड़ी कामगार के मुकादम है, मास्टर मुकादम के नाम से जाना जाता है इनको, जो वाशी मार्केट में इनका चलता है। तो मिलते हैं अखिलेश राजभर जी से और जानते हैं इस संस्था के बारे में। और ये भी इसी गांव, उसी नौली गांव से ही हैं। तो सर, पहले आपका हमारे चैनल में स्वागत है।
हाँ नमस्कार।
ये जो RAJBHAR SAMAJIK SANSTHA बनी है, आप भी नौली गांव से हैं, तो क्या लगता है ये संस्था कहाँ तक चलेगी?
ये संस्था देखो सबके सेवा के लिए है, कोई भी इसमें आ सकता है, कोई भी जात धर्म ऐसा नहीं है। हम अपने गांव के हैं, कोई भी अगर इसको अपन लोग सब मिलजुल के चलाएंगे तो और आगे बढ़ेगा।
कैसा होता है सर कि संस्थाएं बनती हैं, बहुत से संस्थाएं संस्था के नाम पे धोखाधड़ी और फ्रॉड भी लोगों के साथ होता है।
ऐसा है, भड़काने वाले तो है, इसको चलाने के लिए हम तुम सही रहेंगे तो चला सकते हैं, ऐसा तो कुछ नहीं कि नहीं भाई। इसमें अगर कोई कुछ करता है तो उसके आगे सोचा जाएगा। अभी संस्था पहले चलने तो दो।
हमारे साथ अध्यक्ष साहब भी हैं और खजिनदार भी हैं, पूरी टीम है यहाँ पे। तो इन्होंने एक बीड़ा उठाया है, जो नौली गांव के लोग हैं, जो जिसकी जहाँ ज़रूरत है, जहाँ कहीं देखिए कहीं मेडिकल में प्रॉब्लम आ जाता है, पैसे के अभाव में किसी का डेथ हो जाता है, पैसे का अभाव में गरीब बच्चे को पढ़ाया नहीं जा सकता है, ये मकसद से संस्था बनाए हैं। तो क्या लगता है कहाँ तक सफल होंगे?
उसमें कैसा है देखो, अपन लोग जो है, जो मदद है हम लोग अपन करेंगे मदद, मगर इसमें सबका सहयोग चाहिए।
कहने का मतलब बूंद बूंद से घड़ा भरता है, हमें सपोर्ट की ज़रूरत है।
हाँ, सपोर्ट की ज़रूरत है। अपन सब जब मिल के करेंगे, जहाँ जिसको जैसे प्रॉब्लम आएगा, और हम लोग तो अपने हिसाब से अपनी मदद कर रहे हैं, आगे भी करते रहेंगे।
हमारे साथ माता जी भी हैं, तो माता जी से भी राय लेंगे कि ये गांव के विकास के लिए ये जो संस्था बनाई है, आपकी नज़र में सही है कि गलत है?
सही।
सही है।
आखिर क्यों?
अरे सब बच्चे लोग बीमार होएगा और कुछ भी होएगा पढ़ाई के लिए तो कोई भी मदद कर सकता ना।
मतलब एक समाज के विकास के लिए ये संस्था बनाना ज़रूरी था।
हाँ, बनाना ज़रूरी है, सबके लिए है ना, गरीब लोग के लिए।
हमारे साथ संस्था के अध्यक्ष राजेश राजभर जी भी है, इनसे भी जानना चाहेंगे थोड़ा, जो अपने नौली गांव के लोग हैं उनको समाज के ये संस्था के बारे में बताएं, इससे लोगों का क्या बेनिफिट होगा।
धन्यवाद अखिलेश जी। मैं आपको बता देना चाहता हूँ कैसा होता है कि यह संस्था हम लोगों ने इस बेस पर बनाया है क्योंकि हम जिस गांव से बिलोंग करते हैं हमारे समाज की बहुत ज़्यादा आबादी है वहाँ पर, और आज भी राजभर समाज में बहुत सी ऐसी मतलब जो गरीबी है, बहुत से लोग इसमें बहुत पिछड़े लोग हैं अभी भी हमारे समाज में, हमारे गांव में भी हैं। ऐसा नहीं कि हमारे ही गांव में और भी जगह लोग हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा हम कहते हैं ना कि एक शुरुआत अगर कोई चीज़ की करनी है तो अपने घर से करो। तो हमने यह चीज़ें देखी है कि समय वक्त पर ऐसा वक्त भी आया है लोगों के ऊपर कि अचानक कोई बीमार होता है तो उनकी इतनी कैपेसिटी नहीं होती है कि वो हॉस्पिटल में जा कर के उनको एडमिशन करा सकें या उनका कायदे ढंग से इलाज कर सकें। हमने ये भी देखा है कि हमारे गांव में हमारे समाज के कुछ ऐसे बच्चे हैं जो पढ़ना तो चाहते हैं लेकिन पैसे के अभाव के कारण वो पढ़ नहीं सकते हैं। हमने ऐसे भी लोगों को देखा है कि गांव में बहन बेटियों की शादी विवाह में ऐसा होता है कि जो सिस्टम होना चाहिए एक इज्जत बनाने का, वो पैसे का अभाव के कारण नहीं बन पाता है। तो इसी को हम लोग देखते हुए हमने सोचा कि एक संगठन का गठन किया जाए और हम इसको अपने गांव से ही शुरुआत करें और अपने गांव से शुरुआत करते हुए तब हम आगे बढ़ें, क्योंकि हम जब अपने गांव से शुरुआत करेंगे, अपने लोगों के बीच से शुरुआत करेंगे तो धीरे धीरे हम आगे बढ़ सकते हैं। क्योंकि सबसे पहले जो कहते हैं ना कि शुरुआत अगर कोई भी चीज़ करनी है तो सबसे पहले अपने घर से करो। अगर आप अपने घर को सही तरीके से लेकर चलोगे तो हमें देखकर और भी लोग मोटिवेट होंगे और भी लोगों को मतलब एक प्रेरणा मिलेगी, तो वो भी कोशिश करेंगे। या ऐसा नहीं कि राजभर समाज में ही बहुत से ऐसे समाज के लोग हैं जो इस चीज़ को देखकर वो आगे बढ़ सकते हैं। तो हमारा यही मकसद था, इसलिए हमने इस संस्था को बनाया कि हम जो भी हमारे गांव में गरीब हैं, पिछड़े लोग हैं, उनके ज़रूरत के ऊपर हम उनकी मदद कर सकें।
हमारे साथ खजिनदार भी हैं शिव प्रकाश राजभर जी। इन्हीं की सोच थी कि ये समाज के लिए एक संस्था बनाया जाए। इसके पहले भी 3-4 महीने पहले हम लोगों ने भी एक वीडियो बनाया था, पहली मीटिंग किए थे समाज को लेके इस संस्था को बनाने के लिए। तो जानते हैं इनकी क्या सोच थी संस्था बनाने के बारे में।
धन्यवाद अखिलेश भाई, मैं राजभर को बहुत बहुत हार्दिक धन्यवाद देना चाहता हूँ। मैं इसके साथ भैया को बहुत बहुत हार्दिक अभिनंदन करता हूँ कि जो ये बीड़ा हम लोग उठाए हैं, उनका भैया जी के बहुत बड़ा योगदान है।
कि इस संस्था में आने के लिए। भैया जी के पास मैं फ़ोन किया, भैया जी भैया ऐसी ऐसी बात है संस्था के माध्यम से। भैया ने बोले कि जो भी योगदान है मैं देने के लिए तैयार हूँ। दोस्तों आज हम लोग आए हैं भैया जी के घर पे और यहाँ पे हमारा दूसरी मीटिंग है हमारे संस्था की। इसी माध्यम से मैं उनको बहुत बहुत हार्दिक अभिनंदन करता हूँ, उनका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ कि दोस्तों इस माध्यम से कि मैं ये भी चाहूँगा भैया ज़रा दो शब्द संस्था के बारे में बोलें, बताएं लोगों को संस्था के बारे में और दिखाएं।
इसमें ऐसा है, देखिए, कोई भी वो संस्था में आइए, मिलिए, जुड़िए, अपन इसको आगे बढ़ाया जाए और जो भी मदद रहे इसमें सब सहयोग करो और इसको आगे बढ़ाओ, यही मेरा कहना है।
हमारे साथ एक युवा भी हैं, उनसे भी जानेंगे कि आने वाले समय में उनको भी समाज में उठना बैठना है तो उनकी क्या राय है। पहले उनका नाम जानते हैं। आपका नाम क्या है?
अमित राजभर।
ये जो संस्था के बारे में आप तो थोड़ा बहुत तो समझ गए रहेंगे कि संस्था के बारे में, समाज की सेवा के बारे में, तो अभी आप युवा हैं तो आपको क्या लगता है ये सब होना चाहिए?
हाँ, ये सब होना चाहिए, अच्छी बात है, गरीब लोगों के लिए ये संस्था बननी चाहिए।
अध्यक्ष साहब जैसे आप क्वेश्चन करेंगे। अध्यक्ष जी ये बताइए, संस्था के माध्यम से फ्रॉड भी बहुत होता है और लोग दिखावा बहुत ज़्यादा करते हैं, हमारी संस्था ये कर देगी वो कर देगी। ऐसा कहीं ऐसा तो नहीं कि भाई आप लोग दिखावा कर रहे हैं कि एक दो महीना पैसा आ जाए फिर बाद में समाज सेवा ना हो, ऐसा कहीं तो कुछ नहीं है?
अखिलेश जी, मैं आपको सबसे पहले ये कह देना चाहता हूँ कि हमने जो संस्था बनाई है वो संस्था को हमने रजिस्ट्रेशन किया है और ऐसा नहीं कि उसमें कोई फ्रॉड हो सकता है। फ्रॉड होने का कोई चांस नहीं है, क्योंकि संस्था में जो भी पैसे आ रहे हैं, अगर हमें किसी भी गरीब भाई बहन को देना है, किसी भी हमारे समाज में या हमारे जो गांव में अदर समाज के लोग हैं, बहुत से ऐसे लोग हैं जो ज़रूरतमंद हैं, अगर हमको उनको देना है तो इसमें हमारे अकेले या संस्था के नाम पे नहीं अकाउंट है। इनमें जो संस्था का अकाउंट है, एक नहीं दो नहीं तीन तीन आदमियों के नाम पर अकाउंट है और उसमें से पैसा निकालने के लिए जब तक सबकी सहमति और पूरे संगठन की सहमति नहीं होगी तब तक वह पैसा निकाल कर किसी को नहीं दिया जाएगा। और किसी को अगर मदद करनी है वो पैसा देने के लिए अखिलेश जी, सबसे पहली बात तो उसका वेरीफाई किया जाए, उसका वेरिफिकेशन किया जाएगा कि वाकई में इनको ज़रूरत है कि नहीं है। हम लोग महाराष्ट्र मुंबई में हैं, बहुत से हमारे संगठन के जो मेंबर हैं दिल्ली में हैं, लुधियाना में हैं, पंजाब में हैं, चंडीगढ़ में हैं, सब जगह पे हैं। उत्तर प्रदेश में भी हमारे मुख्य मुख्य पदाधिकारी हैं, जैसे कि सुप्रकाश भाई हो गए और वहाँ पर हमारे देखिए हृदय भाई हो गए, हृदय नारायण भाई हो गए और हमारे राकेश भाई हो गए, ज्ञानचंद। सबसे युवा कहते हैं ना कि संगठन में एक ताकत, जो युवा ताकत है हमारे, सबसे हमारे मित्र भी हैं।
ज्ञानचंद राजभर, हमारे पिता तुल्य भैया जी कमलेश जी के वो सुपुत्र हैं और हमारे तो बहुत करीबी हैं। अब सोचिए कि इनका आशीर्वाद भी हमारे ऊपर है, उस भाई का भी हमारे ऊपर हाथ, हमारे संगठन के ऊपर हाथ है, वो हमेशा तत्पर रहते हैं। वैसे तो उनका कहना है कि हम अकेले ही काफ़ी हैं, लेकिन हमने कहा नहीं, जब तक भैया का आशीर्वाद सर पर नहीं होगा संगठन के, तब तक हमारा संगठन मजबूत नहीं होगा। तो भैया को हम बहुत बहुत धन्यवाद देते हैं। हमारी माता तुल्य भाभी जी हैं, हम उनका भी धन्यवाद करते हैं। और इन लोगों के सहयोग से ऐसे ही हमारे और भी समाज के हमारे जो मानिंद हैं, हम चाहते हैं कि ऐसे ही लोगों के पास जाएं और ऐसे ही हमें उनका प्यार मिलता रहे और हम अपने संगठन को मजबूत करते रहें और गरीब जनता हमारी जो समाज की है उनकी हम मदद करते रहें। इसमें फ्रॉड होने का कोई चांस नहीं है। जिसको अगर ऐसा कुछ लगता है तो आकर उस चीज़ को वेरीफाई कर सकते हैं। हमारा रजिस्ट्रेशन नंबर है, हमारे पास सब कुछ लीगल है, अनलीगल इसमें कोई भी चीज़ नहीं है। अगर किसी को किसी भी पदाधिकारी के ऊपर कोई आपत्ति भी है तो उस चीज़ के भी बारे में वेरीफाई कर सकते हैं, उसकी इंक्वायरी ले सकते हैं कि यह व्यक्ति सही है कि गलत है। उसके आगे ही जो कुछ करना होगा करेंगे।
हमारे साथ नौली गांव के ही कपिल राजभर जी हैं, जो समाज के लिए काफ़ी एक्टिव रहते हैं। कहीं भी कुछ भी प्रॉब्लम होती तो वहाँ पहुँचते हैं मुंबई में और घाटकोपर से बिलोंग करते हैं। आइए जानते हैं इस संस्था के बारे में उनकी क्या राय है, जो राजभर सामाजिक संस्था बनी है नौली विकास गांव के लिए, इनकी क्या राय है।
धन्यवाद अखिलेश भाई। मैं कपिलदेव राजभर। जब से इस संस्था का नाम शुरू हुआ है मुझे जानकारी हुई है नन्हे राजभर जी से, राजेश भाई से या सुखबीर जी से। मुझे बहुत अपार खुशी हुई कि कुछ अच्छा कार्य शुरू होने जा रहा है। तो मैंने नन्हे जी से बोला कि बहुत ही अच्छा पहल कर रहे हैं आप, आने वाले फ्यूचर में बहुत ही काम आएगा।
मतलब कहीं ना कहीं जो संस्था बनी है, जिन्होंने संस्था के बारे में सब 7-5 जो लोगों ने मिल के बनाई है, सोचे, मतलब एक अच्छी सोच है।
जी, बहुत अच्छी सोच है, बहुत अच्छी पहल है।
राजेश जी, ये संस्था बन गई है और विकास के लिए सब लोग कंधे से कदम मिला के चल रहे हैं, तो हम जानना चाहेंगे आपकी संस्था में कौन कौन से लोग हैं जो इस संस्था को आगे बढ़ाना चाहते हैं।
अखिलेश जी, इसमें तो हमारे गांव के सभी हमारे माननीय भाई, हमारे साथी, बहुत से लोगों का योगदान है जो बड़े ही उत्सुकता के साथ और बड़े ही जोश के साथ में इस संस्था में लोग काम कर रहे हैं और अपना भरपूर योगदान दे रहे हैं। हमें अपार खुशी हुई, बहुत प्रसन्नता हुई। और हमारे संगठन में हमारे जो महाराष्ट्र के जो हमारे पदाधिकारी हैं, आज हम लोग सभी लोग यहाँ उपस्थित हैं। सभी लोग आज भैया जी का आशीर्वाद लेने के लिए यहाँ इनके आवास पर आए हुए हैं। और मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पर हमारे बीच में हमारे जो महाराष्ट्र के जो पदाधिकारी हैं मौजूद हैं, कुछ लोगों का मैं आप लोग आपसे परिचय करा देना चाहता हूँ, जिसमें बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है हमारे श्री शिवप्रकाश भैया, जिनको नन्हे भैया भी कहते हैं। हमारे ग्राम सभा नौली में बहुत अच्छी तरह से लोग जानते हैं। इनका बहुत बड़ा योगदान है इस संस्था को यहाँ तक लाने में और इस संस्था को बनाने में इनका बहुत बड़ा योगदान है। मैं इनको अपनी तरफ से, अपने गांव की तरफ से और अपनी संस्था की तरफ से धन्यवाद देता हूँ। टीम के जो युवा हैं हमारे सुखबीर भाई, इनका भी बहुत बड़ा योगदान है। इन्होंने ही बड़ी मेहनत की है और हम चाहते हैं इनको भी धन्यवाद देना चाहते हैं अपने संस्था की तरफ से, अपने गांव की तरफ से। और आगे हमारे साथ में कंधा से कंधा मिलाकर हमारे जो गांव के हैं हमारे राम बच्चन चाचा जी, हमारे बड़े ही आदर्श हैं। मैं उनका भी सम्मान करता हूं और उनका भी अपने संगठन की तरफ से और अपनी तरफ से उनका अभिनंदन करता हूं। उनका बहुत बड़ा योगदान है और हमेशा हमारे साथ में कंधा से कंधा मिलाकर चलने का काम करते हैं। आगे हमारे हैं हरिराम चाचा जी, मैं उनको भी धन्यवाद देता हूं कि वो भी हमारे साथ में कंधा से कंधा मिलाकर चलते हैं। मैं उनका भी अभिनंदन करता हूं अपने तरफ से, अपने गांव की तरफ से, अपने संस्था की तरफ से। और आगे हमारे साथ में हमारे विजय भाई, हमारे ही गांव के, अगर देखा जाए तो हमारे गांव के नाती हैं, लेकिन बड़े ही जोश और खरोश के साथ हमेशा जुड़े हुए रहते हैं। तो मैं इन सभी भाइयों का धन्यवाद देता हूं। और हमारे साथ में एक युवा तेज़ तर्रार हमारे भाई हैं कपिल भाई, इनको भी जब इस बारे में पता चला तो बड़ी अपार खुशी हुई और फ़ोन कर कर के हमको हमारे उत्साह को बढ़ाया। और यहाँ हमारे भैया जी हैं, पिता तुल्य भैया जी हैं, आज भैया जी का आशीर्वाद भी प्राप्त हुआ। और यहाँ हमारी माता तुल्य हमारी भाभी जी हैं, इनका भी आशीर्वाद हमें प्राप्त हुआ। और हमारा युवा फ्यूचर, हमारा भविष्य, हमारे संगठन के हमारे भैया जी के ये पोता हैं और हमारे संगठन के बड़े ही तेज़ तर्रार मेंबर, जो अभी तो उनको कोई पद दिया नहीं गया है, लेकिन हम चाहते हैं कि उनको जल्द से जल्द आप लोग तय करिए कि उनको कौन से पद पर नियुक्तियां दी जाए। ज्ञानचंद राजभर जी के सुपुत्र हैं, बड़े ही तेज़ तर्रार टाइप के बच्चे हैं भाई, हमको तो बड़ी खुशी होती है। हाँ तो अखिलेश जी, वही मैं कह रहा हूँ कि और दूसरी तरफ देखा जाए जो हमारे गांव से बिलोंग करते हैं, हमारे बड़े ही तेज़ तर्रार टाइप के लोग हैं और संगठन को बहुत ही अच्छा योगदान दे रहे हैं अपने मेहनत से और ख़ुद के मने तन मन धन से लगे हुए हैं बेचारे। मैं उन लोगों को भी धन्यवाद देता हूँ, जैसे कि उन लोगों का मैं नाम आपके सामने बता देना चाहता हूँ। इनमें से हमारे परम मित्र भाई हमारे समझ लो ज्ञानचंद राजभर जी हैं और डॉक्टर धर्मेंद्र जी हैं, धर्मेंद्र राजभर जी हैं और सुप्रकाश राजभर जी बड़े भाई, उनका भी मैं तहे दिल से धन्यवाद देता हूँ। और हमारे छोटे भाई अजय राजभर जी भी हैं, उनका भी बहुत बढ़िया योगदान है। और हृदय नारायण जी, मास्टर हृदय नारायण जी को मैं आभार व्यक्त करता हूं कि उन्होंने भी अपना योगदान दिया और हमारे उत्साह को बढ़ाने के लिए हमें बार बार उकसाया कि नहीं, संगठन बनना चाहिए, जिससे समाज में हमारे जो बच्चे हैं जिनको ज़रूरतें हैं, वो मास्टर साहब हैं, पढ़ाने लिखाने का काम करते हैं, उनको भली भांति मालूम है कि किन बच्चों की ज़रूरत है पैसों की। उन्होंने भी इस चीज़ को सराहना की और बोले कि नहीं, आप लोग आगे काम करिए, हम लोग आप लोगों के साथ में हैं। और आगे राजू राजभर जी हैं। राजू राजभर जी नन्हे भैया वही जो दुबई में रहते हैं ना, उनका भी मैं तहे दिल से धन्यवाद देता हूं कि भैया ने जो भी योगदान दिया है और उनकी सोच को मैं अपनी तरफ से और गांव की तरफ से, अपने संस्था की तरफ से बार बार धन्यवाद देता हूं कि ऐसे ही लोगों का हमें सहयोग चाहिए। आगे हमारे हैं विनय राजभर जी, उन भैया को भी हमारे संस्था की तरफ से मैं धन्यवाद देना चाहता हूं। धर्मेंद्र राजभर जी जो भिवंडी में रहते हैं, मैं उन भैया को भी, हमारे बड़े भाई हैं, उनका भी मैं तहे दिल से धन्यवाद देता हूं।
कपिल जी के भाई हैं।
उन्होंने भी हमेशा समाज सेवा के लिए तत्पर रहा है, हमेशा चढ़ बढ़ कर आगे हिस्सा लिया है। और आगे हैं दिलीप राजभर जी जो जहरुद्दीनपुर ग्राम सभा नौली से बिलोंग करते हैं, उन भैया का भी मैं स्वागत हार्दिक अभिनंदन करता हूं अपनी संस्था में, अपने संगठन की तरफ से उनका भी मैं धन्यवाद करता हूं। शेखर जहरुद्दीनपुर, शेखर राजभर जहरुद्दीनपुर, उन भैया का भी मैं तहे दिल से धन्यवाद देता हूं। अखिलेश जी, इन तमाम हमारे जो संगठन में जुड़े हुए लोग हमारे भाई हैं, हमारे गांव के जो और भी लोग अदर समाज से आते हैं जो सहयोग दे रहे हैं, मैं उन सभी भाइयों को अपनी संस्था की तरफ से धन्यवाद देता हूं। आगे हमारे हैं कमलेश राजभर जी, उनको भी मैं तहे दिल से धन्यवाद देता हूं और अपने संस्था में आने के लिए उनका स्वागत हार्दिक अभिनंदन करता हूं। देवनारायण भैया, वो भी बड़े ही समाज सेवा टाइप के आदमी हैं, उनका भी मैं बड़े भैया को तहे दिल से धन्यवाद देता हूं। महेंद्र राजभर जी, उनको भी मैं अपने समाज की तरफ से, अपने संस्था की तरफ से सभी भाइयों को मैं धन्यवाद देना चाहता हूं। आगे भैया हैं पिंटू राजभर जी, उनको भी मैं, पिंटू राजभर,
अनुज राज, अनुज।
वरुण।
वरुण राजभर जी, भैया आपका दो नाम है, थोड़ा कन्फ्यूज़न हो रहा था, मैं आपको भी तहे दिल से धन्यवाद देता हूं।
लखंदर
और आगे देखिए हमारे समाज के बड़े ही तेज़ तर्रार नेता हैं और बड़े ही तेज़ तर्रार समाज सेवी टाइप के हैं और इसके पहले वो चुनाव भी लड़ चुके हैं, उनको भी मैं अपनी तरफ से, अपने गांव की तरफ से धन्यवाद देता हूं, लखंदर राजभर जी को।
लखंदर नाम लखंदर।
और हमारे बड़े ही तेज़ तर्रार टाइप के समाज सेवी हैं इंद्रपाल चाचा, जो शायद चंडीगढ़ में रहते हैं, अखिलेश जी, उनका भी बहुत बड़ा योगदान है हमारी संस्था में। मैं उन भैया उनको भी, चाचा को भी प्रणाम और आशीर्वाद की कामना करता हूं कि हमारे संस्था और हमारे संगठन के ऊपर उनका भी योगदान और आशीर्वाद बना रहे, जिससे हम अपने समाज में हमारे जो गरीब पिछड़े लोग हैं हम उनकी मदद कर सकें और साथ साथ में हम अपने गांव का विकास कर सकें। और इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कहूँगा। आप सभी लोगों का धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद।
तो जैसा आप लोगों ने देखा, rajbhar samajik sanstha Nauli गांव के विकास के लिए बनी है। यहाँ के सब पदाधिकारी लोगों से बात हुई, समाज की इन लोगों की क्या सोच है नौली गांव को लेके। तो आशा करते हैं ये वीडियो आप लोग को पसंद आए। इसके साथ जय हिंद, जय भारत।
तो ऐसे घूम जाए ऐसे।
राजभर सामाजिक संस्था जिंदाबाद जिंदाबाद।
जिंदाबाद जिंदाबाद।
rajbhar samajik sanstha जिंदाबाद जिंदाबाद।